हेलो फ्रेंड्स मैं सीलेंद्र रास्पुथ स्वागत करता हूँ आप सभी फ्रेंड्स का आपके अपने पसंदिदा यूट्यूब चैनल में और आज के सेशन में आप सभी फ्रेंड्स देखने बाले एक बहुती जदा सांदार सेशन आप लोगों के लिए मैं लेकर के आया ह हूँ और निशिती आज के सेशन में आप लोग देखने वाले हैं वैसिक इंगलिस ग्रामर की ही थार्ड क्लास ध्यार रखेंगे ये क्लास नंबर थीर्ड है ठीक है और थर्ड क्लास बहुत ही जदा ये शांदार है और आप लोगों से कहीर न कहीं है अब सभी इस्टुज लिए एक शांदर क्लास ये होने बाली है किसी भी क्लास में आप लोग पढ़ रहे हैं या फिर किसी भी प्रकार की जो competitive examination है हर exam के लिए ये जो क्लास है बहुत ही जदा सांदार है और इस तरीके से आपको इसमें पढ़ाया गया है कि अगर आप ध्यान से पढ़ लेते हैं इस प्रेंड्स को भी अच्छे से समझा सकते हैं बता सकते हैं पढ़ा सकते हैं ठीक है तो कल मैंने आप लोगों को कुछ ये slides बता रहा हूं इनको मैंने कहीं ने कहीं आपको पढ़ाया था ठीक है प्री पोजिशन हो गया था इसके लावा pronoun भी हो गया था जो noun की जगे काम करत है बी की फॉर्म भी कल बताई थी और इसके लावा यहां तक आपका हो गया आप चलते हैं थोड़ा सा अगे बढ़ते हैं और अब देख लेते हैं थोड़ा सा एड्जेक्टिव के बारी में ठीक है तो आज किस क्लास में आप लोग देखने वाले हैं एड्जेक्टिव को एड्जेक्टिव की बात करेंगे ठीक है क्या होता है एड्जेक्टिव कब यूज किया जाता है कैसे क्या यूज किया जाता है ठीक है किसी से रिलेटिड हम लोग कहीं ने कहीं बातें करने वाले हैं तो देखेगा एड्जेक्टिव का काम क्या है इट कौालिफाइज अना आता है, नाउन के लिए आता है, ये किस के लिए आता है, इस पेसली नाउन के लिए आता है, और ये नाउन को ही क्वालिफाई करने आता है, उसकी खासित बताने के लिए आता है नाउन की, ठीक है, जैसे अगर मैं कहे दूँ, एक ये कार है, ये आपका नाउन है, ठीक है, इ ऐसे ही beautiful card ठीक है beautiful card तो अलग-अलग प्रकार की इसकी खासियत बताने के लिए जिस तरीके से ये use किया जा रहा है वैसे ही आपका इसमें आएगा इसी इसका भी आप लोग ध्यान रखेगा ठीक है और तो अलग-अलग तरीके से इसमें पूछा जाएगी ठीक है तो यहाँ पर देखेगा कैसे मेरा पहला जो sentence आपकी screen पर है Mohan wrote a romantic letter to Salini तो Mohan यहाँ पर क्या है Mohan subject है और noun का भी काम कर रहा है वहीं write, wrote, written second form है verb की ठीक है और यह आपका verb है verb की second form दी हुई है object यहाँ पर क्या होगा तो इसने क्या लिखा है letter को लिखा है object हो जाएगा ठीक है और यह आपका noun भी है ठीक है यह आपका noun भी है और letter है कैसा तो देखेगा जो letter लिखा गया है वो एक romantic letter है ठीक है इसके जो remaining part है adjective के अभी क्योंकि basic class ही है तो romantic letter है तो यह क्या है आपका यह हो जाएगा adjective क्योंकि इस noun की खासियत यहाँ पर इस noun की खासियत बताने के लिए आ रहा है एसा letter है मतलब romantic है तो यह आपका adjective है तू क्या है तू आपका preposition है ठीक है और salini जो है इस preposition का object है ठीक है यह इस preposition का object है इतनी बात clear हो गई ठीक है यहाँ पर हमारा यह adjective है ठीक दूसरे sentence को देखते है रजनी part of speech की अगर बात करेंगे तो यह आपका noun हो जाएगा वैसे आपका sentence में देखेंगे तो यह subject हो जाएगा और वैसे noun है ठीक है sell, sold, sold यह आपका verb हो गया word इस second form यहाँ पर लगी हुई है तो क्या बेचा है बेचिये यहाँ पर car ठीक है तो car को बेचा है यह आपका हो जाएगा object ठीक है object हो गया अब car की खासियत यहाँ पर बताई गयी है car कैसी है ठीक है यह आपका noun भी है car जो है noun है car कैसी है यह एक old car है तो यह क्या हो जाएगा adjective हो जाएगा जबकि यहाँ पर n दिया है a,n, the जैसे इसमें भी एक n था तो यह आपका article था ठीक है इसी तरीके से यह भी आपका article तीन होते a,n, the to आपका क्या है यह आपका preposition है और इस यह preposition का ही object है इतनी बात clear आपको समझ में आ गई तो यहाँ पर यह खासियत बताने के लिए आया था car कैसी है हमारे noun की खासियत बता रहा है चलिए बढ़ते हैं next इस sentence को भी थोड़ा इसका post wordum करते हैं राज क्या है तो राज की अगर बात करें तो राज इसमें जो है subject है और noun भी है ठीक है watch, watched, watched वर्व की second form दी वे वर्व है आपका क्या watch किया movie को देखा वही object हो जाएगा ठीक है object हो जाएगा वही movie थी कैसी यह आपका noun भी है तो movie थी कैसी movie जो थी पड़ा छोटी थी short थी खासित noun की बताई गई यह है तो यह आपका adjective हो जाएगा यह अताई है यह आपका article हो जाएगा ठीक है article हो जाएगा a बिद क्या है यह आपका preposition हो जाएगा ठीक है और यह इस preposition का object तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी कि जो adjective होता है adjective का काम होता है जो noun है हमारा उस noun की खासियत बताने के लिए आना जैसे यहाँ पर car दिया था car की खासियत ही नई है पुरानी है ठीक है किस प्रकार की आगे देख लेते हैं अभी यह आपके basic class है यह भी ध्यार रखेंगे फिर topic by this class जो होगी वो आगे आएगी इसी इसका भी ध्यान रखना types of adjective अभ यहाँ पर इसी adjective के ही प्रकार दिये गए है इसको थोड़ा सा आपको ध्यान से देखना पड़ेगा क्योंकि यह किसकी खासियत बताने के लिए आता है noun की खासियत बताने के लिए आते हैं ठीक है जितने भी adjectives होते हैं वो noun की खासियत बताने के लिए आते हैं और फिर आता है ठीक है गुड किसका बताएगा हमारा जो चाहिए तो इस तुक है नावल्ड यह है अपका सरकुलर रैक्टेंगफिके रेड्ड ब्लैक तुस तरीके के है想 है गोडन, आयरन, वो किस तरीकी की क्या चीज़ बनी हुई है, तो ये सबी लगेंगे किसे नाउन से पहले लगेंगे ठीक है नाउन से पहले लगकर ठीक है पहले लगकर नाउन की खासियत बताएंगे ठीक है उस लगकर नाउन की खासियत बताएंगे ठीक है नाउन की खासियत बताएंगे ठीक है खासियत ये बताएंगे इतनी बात समझ में आ गई हो गया इसी तरीके से जितने ये सभी लगेंगे दूसरा है quantitative तो quantity बताने के लिए इसमें कहीं न कहीं एक जो मात्रा है मात्रा बताने के लिए आते हैं ठीक है? जैसे few हो गया, कुछ many अतिदिक ज़्यादा हो गए little कम हो गए much अतिदिक सम कुछ हो गए all सभी ये क्या है? मात्रा बता रहे हैं जो हमारा noun है वो क्या? जैसे few परसन है many boys है little money है तो इस तरीके से ये भी noun से पहले ही लग करके इनको ये हो गया आपका दून आगे बढ़ते हैं थर्ड नंबर की तरफ और थर्ड नंबर है possessive adjective तो देखेगा possessive क्या है? इसमें कहीं न कहीं जो है position दिखाए जाती है कबजा कह सका तो जिस पर अपना कबजा हो कबजा दिखाया जाएगा वही जैसे my car वही ये मेरी car है है ना मेरा school है मेरा घर है our हमारे घर है तो इस तरीके से yours तुमारा है is उसका है her it's their टो ये सभी possessive adjective है तो इसमें कहीं न कहीं अपना इसमें कबजा बताएगा कबजा तो वही ये तो भी मेरा है मेरे पपा है मेरी मम्मी है इस तरीके से कही ने कहीं बताने की कोशिसत में की जाएगी ठीक है इतना बिलकुल क्लियर हो गया होगा ठीक है अगर किसी को नहीं होता है समझ में नहीं आता है अगर आपको दे बन से आएंगे ये मेरी गारंटी है कि हर एक बच्चे को 100% 100% हर एक word समझ में आएगा day one से चले जाएगा और day one से इस वीडियो को जरूर देखें ये कहीं न कहीं एक पैनेशिया है एक शांदार class है आप लोगों के लिए ठीक है अगला four number में देखेगा demonstrative तो ये कहीं न कहीं क्या दिखाएगा demonstrate करेगा means इसमें किसी की तरफ मतलब निर्देशित करना कह सकते है ठीक है की तरफ इशारा या कह सकते है ठीक है किसी की तरफ इशारा करेंगे ना इशारा करना निर्देशित करना ठीक है तो इसमें निर्देशित इसमें किया जाएगा, ठीक है, निर्देशित किया जाएगा, जिसे this, वो उदर की बात करेगा, that ये, these means ये, those means वो, ठीक है, ये, singular में दोनों use करते हैं, सिंगूलर के साथ use करे जाएंगे, और ये दोनों ही plural, ठीक है, plural noun के साथ में कहीं न कहीं ये use होंगे, ठीक है, this, that, these, दो, चार होते हैं, ठीक है, बढ़ते हैं next की तरफ, अगला है, numeral, आप देखेंगा, numeral की बात करते हैं, numeral adjective होते हैं, कहीं न कहीं ये संख्या बताएंगे, ठीक है, संख्या बताने के काम में आते हैं, इसमें भी दो हैं, एक आपका कॉर्डिनल, और एक होता ओर्डिनल, कॉर्डिनल जो होते हैं, from one two, है न, one two, ये है, अनंत तक चले जाएंगे, ठीक है, one two, dead, dead, death, चले जाएंगे, कितना भी संख्या हो, ठीक है, यहाँ पर कहीं न कहीं दूसरे में order होता है, order कहीं न कहीं लगा हुआ है, first second, third, fourth, है न, इस तरीके से, इनको कॉर्डिनल नंबर से बोला जाता है, कॉर्डिनल नंबर, sorry, और ये होत इस तरीके से इसमें चले जाएंगे, first, second, third, fourth, fifth, sixth, इस तरीके से चले जाएंगे, और last हमारा है, proper adjective, तो देखेगा, ये proper adjective क्या होता है, इसकी अगर बात करें, किसी भी प्रकार का उचित, वैसे तो इसको हिंदी में कह सकते हैं, उचित वाला adjective है, क्योंकि जिस चीज को, क्योंकि जिस नाम से जानते हैं, उसी को ही हम लोग जो है proper adjective कहते हैं, जैसे Italian है, Italy के आदमी को हम Italian कह देंगे, ऐसे Germany वाले को German कह देंगे, घंदीयन है, गंधी जी के विचारों तो एक कही न कहीं जो प्रभावित लोग होते हैं, उनको जो है कह सकते हैं, ठीक है, तो इस त प्रपर एडजेक्टिव ठीक है तो इस तरीके से आपके पांच प्रकार हो गए ठीक है एक बार बता देता हूं पांचों प्रकार हो थुड़ा सा एक बार बता देख लिएगा क्यूंकि आगे बारने वाले कुशन में यही सभी पूछे जाएंगे ठीक है पहला था क्वालिटी गुड़ बताने के लिए उसके बाद में क्या था अगला था पजेशिप ठीक है पजेशिब बाला था और उसके बाद में अगर बात करें डेमोस्ट्रेटिव था इस तैट इस दोल्स ठीक है और इसके बाद में था नूमरल एडजेक्टिव था कार्डिनल ठी इसमें आएगा और्डिनल इसमें भी दिया था चलिए अब ये आपके लिए एक कहने की चोटा सा टेस्ट है और निशित तोर पर अगर ये आप लोग अच्छे से कर देते हैं तो मैं मान जाओंगा कि हां जो मैंने भी पीछे बताया है वो बिलकुल 100% आपने सही दिया है ठी चलिए अब इनको देख लेते हैं बही क्या क्या है कौन सा टाइप इसमें दिया हुआ है क्या है तो हमारा पहले सेंटेंस है मोहन है जर्मन तो क्योंकि पोस्टमर्टम जरूर्व है मोहन कौं है सब्जेक्ट है डाउन भी में है ये है help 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 verb की यहाँ पर second form है verb है किसकी मदद की किसी सैनिक की मदद की यह बाई soldier तो यह हमारा हो जाएगा object ठीक है term हो जाएगा किस परकार का soldier था यह बाई soldier जो था German बाला था तो यह हो जाएगा proper ठीक है proper adjective तो यहाँ पर जो German है वो कैसा है proper adjective है और यह जो है article हो जाएगा ठीक है article हो जाएगा तो ध्याँ रखेंगे Germany का रहने वाला जो है वो German कहलाए तो इसमें German में capital भी आएगा ठीक है German तो Germany का रहने वाला बेक्ती ठीक है तो यह proper adjective है दूसरे की बात कर लेते हैं यहां पर आई हमारा subject हो गया और आई आपका क्या है यह आपका pronoun भी है ठीक have क्या है helping verb हो जाएगी by bot यह आपका man verb हो जाएगी ठीक क्या खरीदा है flowers को खरीदा है ठीक है यह आपका हो जाएगा object औके और किस प्रकार के flowers थे कौन से बाले flower थे these यह flower थे तो यह क्या हो जाएगा यह आपको और बताना है तो यह demonstrative demonstrative क्या था adjective demonstrative adjective हो जाएगा यो किसमें चार होते हैं this that these those जो कहीं न कहीं किसी को निर्देशित करते हैं दिसा दिखाते हैं for क्या है for आपका preposition है और यह इस preposition का object है wife जो है preposition का object है और यहाँ पर यह आपका adjective है वो भी कौन सा माई है means यह आपका possessive possessive adjective है ठीक है तो यहाँ पर possessive adjective क्या हो गया माई और these इसमें दो थे ठीक है दो इसमें थे माई यह तो possessive बहला था और यह आपका demonstrative बहला था इसमें आपका जर्मन था वो तो proper बहला था जर्मन बहला ठीक है यह आपका proper था अगले sentence को देखते है silpa silpa आपका वैसे तो subject है ठीक है और noun भी है ठीक give given यह आपका verb की second यह पर बरव है हमारा ठीक है क्या दिया है books को दिया है books हमारा object हो गया है और यह आपका noun भी है ठीक है कैसी books है कुछ किताब है तो यह भाई कौन सा है कहीं न कहीं quantity बताई जा रही है quantitative adjective हो जाएगा quantitative adjective हो जाएगा तू क्या है preposition है ठीक है और यह इस preposition का object हो जाएगा और friend है इसका मित्र है उसका है यह आपका possessive adjective हो जाएगा ठीक है possessive adjective हो जाएगा क्या हर तो यहाँ पर हर हो गया यहाँ पर sum हो गया तो यहाँ पर कौन-कौन से आगए sum एक निकल करके आया है और दूसरा आया है हर यह तो possessive हो गया और यह कौन सा हो गया यह आपका quantitative adjective हो जाएगा ठीक है इतनी बात बिलकुल confirm हो गई होगे कोई problem इसको समझने में नहीं होनी चाहिए जहां तक मुझे लगता है ठीक है आगे बढ़ते हैं इन तीन sentences को आप लोग और करेंगे जरू और इनको अगर आप लोगों ने कर दिया तो आगे की जो करवाई है आगे का जो कारे है तो हम लोग कल करेंगे ठीक है क्योंकि अभी आप पर ज़्यादा वर्डन डालना ठीक नहीं है ठीक है चलिए अब इसको थोड़ा देख लेते हैं कॉमल कॉमल यहां पर भई देखो subject हमारा हो गाएगा sentence में तो और यह का noun भी हो जाएगा ठीक है sell sold हो जाएगा बर्ब हो गया हमारा क्या sold किया किताबों को sold किया ठीक है किताबों को sold किया object हो जाएगा क्कों सी किताबे थी दोज थी दोज क्या है यह demonstrative adjective हो जाएगा ठीक है all all क्या है all आपको और बताना तो यह all जोने हो वो किस परकार कैस्में हो जाएगा वो भी आपको जरूर जाएगा तो यह देखेगा यह भी आपका क्या बता रहा है quantity quantitative adjective है ठीक है अब इन क्या है preposition है ठीक है और यह आवर जो है इस preposition का object है तू क्या हो जाएगा तू यहां पर भी तो है भई तू फिर क्या हो जाएगा तू की अगर बात करेंगे तो यह जो है हमारा दूसरा है इसमें हो जाएगा cardinal यह cardinal number हो जाएगा cardinal जो है adjective भी कह सकते हैं ठीक है और जो की use कर रहे है two hours के लिए ठीक है तो यह आपका cardinal हो जाएगा अगले की बात करें तो we we क्या है subject है यह आपका pronoun भी है ठीक है need हमें आवशक्ता है तो यहां पर यह क्या होगा वर्व हो गया ठीक है इसके लाबा किसकी जरूरत है brave and loyal soldiers तो देखेगा soldiers की जरूरत है क्या हो जाएगा object हो जाएगा और soldiers की खासियत क्या बताएगा दो quality इसमें कहीं ना कि एक तो brave होना चाहिए और एक loyal होना चाहिए तो यह तो दोनों ही हो जाएंगे है ना तो यह कौन को हो जाएंगे यह भी ध्याद रखती है यह आपके quality बताने के लिए qualitative है qualitative adjective है दोनों ही ठीक है यहाँ पर end क्या है conjunction है दोनों बड़ों को जोडने के लिए आ रहा है ठीक है poor क्या है नमरा preposition है और country जो है इस preposition का object हो जाएगा preposition का object हो जाएगा our क्या है our जो है यहाँ पर progressive progressive adjective हो जाएगा इस object के लिए ठीक है तो यहाँ पर निकल करके आया our और एक था brave और loyal क्या था brave और loyal ठीक है तो यह सभी sorry यह सभी क्या थे यह सभी आपके हो गए adjective ठीक है तीन तो इसमें थे इस वाले में कौन था था दोस था एक तो ठीक है दूसरा था all और इसके अलावा next था to यह भी आपका था चलिए last score देखते हैं last one को such in such in क्या है subject है वई noun भी है ठीक है score scored scored यह भी आपका verb हो गया verb की वो भी second form है क्या score किया तो उसने century score किया object हो गया हमारा noun भी है ठीक है अब कौन सी थी second थी ठीक है यह ordinal जो है adjective हो जाएगा ही जी थी possessive adjective हो जाएगा position बता रहा है possessive adjective हो जाएगा यह भी इन क्या है preposition है ठीक है कौन सा टूर्णामेंट इसमें आपका preposition का यह object हो जाएगा और that है this that these those यह demonstrative demonstrative adjective हो जाएगा यह खासित बता रहा है इस noun tournament की noun भी है ठीक है तो इसनी बात आपको clear हो गही हो अगर इसी प्रकार से अगर आप class को अगर देख लेते हैं one two time तो hundred percent तो आपके जितने भी doubt होंगे वो सभी के सभी doubts एक्दम clear हो जाएंगे कल मैं आप लोगों को बताऊंगा adjective versus pronoun क्योंकि सर बच्चे जो है धोखा खा जाते हैं adjective में और pronoun जैसे दिया हुए this क्योंकि this that these those यह आपका adjective के रूप में भी आता है और pronoun के भी रूप में आता है लेकिन बस बात यह है adjective जब कभी भी आता है है ना वो आता है noun से पहले ठीक है तो इसमें noun नहीं है means आपका यह pronoun ठीक है अब यहाँ पर दिखेगा पार दिये दिस से पहले यह आपका noun है तो यह इसके लिए बताने के लिए आ रहा है यह आपका क्या हो जाएगा adjective हो जाएगा तो इस इसको भी मैं आपको कल एक शांदर तरीके से explain करने के लिए हाजिर हूँगा तो thank you thank you for watching this video और अपने friends में ज़्यादा से ज़्यादा share जरूर कर दीजेगा जिससे आपके जो friends है वो भी इस class का benefit ले सकें ठीक है नए हैं चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजेगा so thank you